अस्सलाम वालेकुम, आदाब, गुड इवनिंग फ्रेंड्स। आज का जो हमारा लेसन है वो है Shudh Swar, komal Swar, Teevra Swar, अचल और चल, विकृत, ये सब क्या होते हैं। मैंने एक वीडियो बनाई थी बारह suroo ki pehchan, उसमें मैंने इस चीज़ को डिस्कस किया हुआ है, कोमल, शुद्ध और तीव्र सुरों को। ऑक्टेव में जो बारह सुर होते हैं, बारह में से सात शुद्ध होते हैं और पांच विकृत होते हैं। उन पांच विकृत सुरों में से जो होते हैं चार कोमल होते हैं और एक तीव्र होता है। सा रे ग म प ध नी सा, इनका ओरिजिनल नाम होता है षडज, रेखब, गंधार, मध्यम, पंचम, धैवत और निखाद या निषाद। तो फ्रेंड्स, आपने ये सात सुर जो हैं ये तो आपने सुने ही होंगे हमेशा से। तो हम एक सप्तक में इन सात सुरों के अलावा बाकी के पांच सुर और भी होते हैं, मिला के ये बारह सुर बनते हैं। तो ये जो सात सुर होते हैं ये शुद्ध सुर हैं, यानी कि सा, ये जो आपका जो नोट होता है, कोई सा भी जो सुर आपका हो, ये अगर इसको मैं सा मानता हूँ, इसके बाद एक सुर छोड़ के रे, यानी कि रेखब जो आएगा वो शुद्ध आएगा, फिर एक सुर छोड़ के गा, और फिर कोई सुर नहीं छोड़ना, फिर माँ, यानी कि गा और माँ इकट्ठा, फिर आपने एक सुर छोड़ के फिर पा, फिर एक सुर छोड़ के फिर धा, फिर एक सुर छोड़ के फिर नी। जैसे one three five six eight ten और ट्वेल्व, उसके बाद थर्टीन वही वाला नोट फर्स्ट वाला वहाँ पे चला जाता है। तो ये शुद्ध सुर हैं, जो नेचुरल सुर हैं, जो हमने कायम कर लिए होते हैं, वो शुद्ध होते हैं। तो अभी हम बात करेंगे कोमल सुरों की। तो कोमल सुर वो होते हैं जो शुद्ध से हाफ नोट नीचे आते हैं तो वो कोमल हो जाते हैं, यानी कि रे गा धानी जो हैं वो उनके दो दो रूप हैं। रे शुद्ध भी हो सकता है, रे कोमल भी हो सकता है, गा शुद्ध भी हो सकता है, गा कोमल भी हो सकता है, ऐसे जो धा शुद्ध भी हो सकता है और धा कोमल भी हो सकता है, ऐसे नी शुद्ध भी हो सकता है और नी कोमल भी हो जाता है। तो रे गा धानी इसलिए कोमल होते हैं क्योंकि ये अपनी जगह छोड़ के शुद्ध सुरों से नीचे आते हैं। अगर ये देखें, अब ये सा है, सा रे, अब ये रे शुद्ध था, इस रे से रे के मिड में भी एक रे है, ठीक हो गया, तो ये रे कोमल हो गया। तो कोमल ऐसे वो बनते हैं कि वो अपनी जगह छोड़ के शुद्ध से हाफ नोट नीचे आते हैं तो कोमल हो जाते हैं, ठीक है। तो ये रेगा धानी चार कोमल आगे। फिर जो तीव्र होते हैं, तीव्र कैसे बनते हैं? अच्छा, तीव्र एक ही नोट होता रह जाता है हमारे पास, वो माँ तीव्र हो जाता है, क्योंकि माँ ही ऐसा नोट है जो अपनी जगह छोड़ के हाफ नोट ऊपर जाता है, यानी कि जो शुद्ध से हाफ नोट नीचे आते हैं कोमल बन जाते हैं, वो है रेगादानी। और जो शुद्ध से बुलंदतर होते हैं यानी कि शुद्ध से हाफ नोट ऊपर चढ़ते हैं वो तीव्र हो जाते हैं, यानी चढ़ा हुआ सुर, तो वो एक ही है, वो है माँ तीव्र। तो अभी हम ये बात करते हैं कि Achal Swar कौन से होते हैं। तो अचल का मतलब होता है अपनी जगह से ना हटने वाले, अपनी जगह ना छोड़ने वाले। तो सात सुर जो होते हैं, जो सात Shudh Swar हैं, यानी कि सा रे ग म प ध नी सा, सा वापस से अगली ऑक्टेव का, तो सा और पा जो होते हैं उनको अचल कहा जाता है। ये दो हैं कायम सुर, ये अपनी जगह छोड़ के नहीं जाते। तो सा और पा अचल हैं और बाकी सारे चल हैं। चल जो टर्म यूज़ होती है वो इसीलिए होती है कि बाकी सारे अपनी जगह कोई छोड़ के ऊपर चले जाते हैं शुद्ध से, और कोई अपनी जगह छोड़ के नीचे आ जाते हैं, वो चल हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपको ये आ, समझ आया होगा Shudh Swar, Komal Swar, तीव्र जो विकृत हैं और जो अचल हैं और चल हैं, ये आपको समझ आया होगा। तो मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।